मस्कारा आप रेक रहे हैं टाइंस न्यूज और मैं हूँ आपके साथ कंचर मध्यप्रदेश के उच्छा मंत्री मोहन यादब द्वारा माता सीता को लेकर दिये गए आपतित जनक बयान को लेकर विरोध जारी है इंदौर में परशुराम सीना द्वारा संभागा युक पिकारले पर विरोध करते हुए पिधार मंत्री के नाम ग्यापन सौपा जिसमें परशुराम सीना द्वारा मंत्री मोहन यादब को मंत्री पद से हटाने की मांगी है परशीराम सिना के अनूप शुकला ने बताया कि मध्यपदेश के उच्छ शिक्षा मंट्री मुहन यादव अपने बयान में ये कहा कि सीता माता जब लंका में थी तो विदवा सुरूप में वो शुरीराम से तलाक माना गया है साथी सीता माताची ने जो धर्ती में अपने आपको समा दिया था जिसे लेकर मंट्री मुहन यादव ने आत्महत्या जैसे शद्रक अस्तमाल किया है परशीराम सिना ने ग्यापन में मांग की है कि राम चरिट रुमानस की चौपाईयों की अग्यानता के चलते मुहनी आदव द्वारा जो अनरगल बयान बाजी की गई है उसके लिए ततकाल प्रभाव से वो माफी मांगे या फिर प्रदेश की मुकिया शिवराग सिंग चोहान तुरंत उन्हें इस पत से हटाएं देखे देश के प्रदान मंतरी और जहां हिंदुस्तान की पूरी लोग भगवान शिरी राम को अपना अराध्य मानते हैं अपना देवता मानते हैं ऐसी स्थिती में उच्च शिक्षा मंतरी मोहन यादो जी द्वारा ये कहा जाता है कि सीता मय्या जी जब लंका में गई थ तो विद्वा स्वरूप में थी साथ ही वहाँ पर उनका राम जी से तलाक हो गया था उसके बाद उन्होंने जो धर्ती माता के अंदर समाई मा सीता वो उनके आत्म हत्या थी यहां हक किस ने दिया उस मोहन यादो जी को कि वो इस तरह के शब्दों का प्रयोग करे एक विश्वास करती है पूरा हिंदू धर्म हिंदू सनातन धर्म जो है वह भगवान शिरी राम और बोले नात और ब्रह्मा जी विश्णू जी के उस पर चलता है किंतु मोहन यादो जी ने जो अपनी बायान बाजी करी है वह बहुती निंदनी है वह शिक्री या तो लिपी भेजी है अगर यह नहीं होता है तो पूरे प्रदेश भर में उनके खिलाफ फिर अंदोलन परशुराम सेना के माध्यम से किया जाएगा तैटीस जिले हैं मत्यों प्रदेश में जहां पर परशुराम सेना का कुछ का अपने संगठन सर्वाइव कर रहे हैं मैं प्रदेश